जय हिंद साथियों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर प्रोग्राम में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि इसी प्रकार आप अपने उद्देश्य के प्रति समर्पित हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी करते हुए अपने लक्ष्य के प्रति जो है समर्पित है। मतलब ये कहना चाह रहा हूं साथियों कि बहुत सारे बच्चों का बहुत ही बेहतर फीडबैक मिल रहा है, निरंतरता वो अपनी बरकरार रखे हुए हैं, क्योंकि ये जो 25 जुलाई से लेकर 25 अगस्त तक के जो हमारा स्मार्ट स्टडी वे पे एक क्विक रिवीजन फॉर्मेट में जो ये सेशन चल रहा है, जिसमें आप लोगों को 90 से 100 वीडियोस मिलेंगे, वो आपके प्रीलिम्स पे आधारित है। तो इसे आप बेहतर तरीके से क्या कर सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं और अपनी परीक्षा में प्रीलिम्स एग्ज़ाम में बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं, क्योंकि इस क्वेश्चंस के साथ आसपास के तथ्यों को भी आप लोगों को क्या किया जा रहा है, एक्सप्लेन किया जा रहा है अकॉर्डिंग टू प्रीलिम्स। तो और प्रीलिम्स कैसे होगा, तो कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सिलेबस नहीं पता है सर। तो सिलेबस जो है साथियों क्या होता है कि लास्ट ईयर का एग्ज़ाम पेपर जो होता है ना, वो हमारा ब्लूप्रिंट होता है। लेकिन अभी जो है हमारा ये मतलब आशंका है कि जिस प्रकार मुख्य परीक्षा में मेंस में मैथ्स का पेपर ऐड किया गया है, एप्टीट्यूड का पेपर ऐड किया, रीजनिंग पेपर ऐड किया गया है, तो उससे ये लग रहा है कि सिलेबस भी जो है परिवर्तित हो सकता है। लेकिन याद रखिएगा साथियों कि हमारा लक्ष्य है सब इंस्पेक्टर और हमें निकालना है, मतलब निकालना है, तो हम उद्देश्य उस उद्देश्य से चले ना भाई, मतलब कि सारा पोर्शन हम अच्छी तरह से पढ़ लेंगे, हमारी तैयारी जो है बेहतर रहेगी, तो हमें सिलेक्शन लेने से कोई नहीं रोक पाएगा। तो जो निरंतरता बनाए हुए हैं छात्र, वो इसी प्रकार अपनी निरंतरता कंटिन्यूटी बनाए रखें और साथ में बेहतर तरीके से परफॉर्म करते रहें। बहुत सारे बच्चे कमेंट बॉक्स में आंसर देते हैं, साथ में जो है शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूं कि वो परफेक्ट अपने लक्ष्य के प्रति समर्पित हैं और जो है वो अपनी निरंतरता बनाए रखे हैं। इसी प्रकार से साथियों अपनी निरंतरता बिल्कुल बनाए रखिएगा। Competition Community सारा सिलेबस आप लोगों को इसमें कवर कराएगी एक क्विक रिवीजन फॉर्मेट में। मतलब कि हम साथ में सेल्फ स्टडी तो कर ही रहे हैं, लेकिन साथ में ये सेशन भी कर लेंगे तो आपका स्तर एडवांस होगा, आपका स्तर बेहतर होगा बाकी छात्रों से। और बाकी छात्रों से भी निवेदन करना चाहूँगा कि आइए और बेहतर तरीके से पढ़िए। क्लियर? तो आइए सबसे पहले जो है हम शुभ विचार पे चर्चा करेंगे, देन उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। लेकिन बच्चों से निवेदन करना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें, देन बेल आइकॉन दबाएं ताकि जो है नोटिफिकेशन उन्हें मिल सके। तो यहाँ दिखाई दे रहा है आपको कि ये महान लेखक ने इसे कहा है, इनके तो आपका कहा जाएगा कि उनका नाम नहीं है, ठीक है, मेंशन होता, लेकिन जो है हमारे टाइपिक टाइप, टाइपिस्ट महोदय जो नहीं लिखे हैं, कोई बात नहीं, लेकिन इस विचार पे ज़रूर गौर करिएगा साथियों कि आपसे रिलेटेड है, याद रखिएगा। देखो भाई, कहते हैं लेखक, जो सॉरी हो चुका आगाज रण का, युग बदलने की तैयारी है, हो चुका आगाज रण का, युग बदलने की तैयारी है, मतलब फॉर्म भर लिए हैं, साथ में मेजरमेंट भी दे दिए हैं। जीत उसी का होगा जिसकी संघर्ष जारी है, मतलब जीत उसी की होगी जिसकी संघर्ष जारी है, और जो संघर्ष इसी प्रकार से जारी रखेगा साथियों, बता रहा हूँ 101% सिलेक्शन लेगा। निरंतरता अपनी बरकरार रखनी है, चाहे एग्जाम डेट अभी आया है या नहीं आया है। हमें अगर त-, हमारा अगर तैयारी बेहतर होगा ना, हमारे जेब में अगर बेहतर तरीके से हम तैयारी लेके जाएंगे ना, मतलब जेब से ऐसा ही नहीं, अपने मस्तिष्क में अपने दिमाग से कुछ और रिलेट मत कर लेना भाई, ठीक है। तो आपका अगर तैयारी बेहतर तरीके से लेके जाएंगे तो सिलेक्शन से कोई नहीं रोक सकता। क्लियर? तो आइए इसी के साथ अब जो है हम अपना इसी उद्देश्य के साथ अपना जो है हमरा, हमारा सत्र प्रारंभ करते हैं। तो क्या चल रहा है भाई सत्र? सत्र हमारा चल रहा है विश्व भूगोल का, भारतीय जो आपका विश्व भूगोल के अंतर्गत जितने भी प्रश्न हैं हमने पहले सत्र में देखा, जिसमें हमने ब्रह्मांड का अध्ययन किया, ब्रह्मांड के साथ हमने जो है आपका ग्रहों के बारे में विशेषताएं जानी, तो सारी विशेषताओं को हम बेहतर तरीके से प्रश्न के माध्यम से लास्ट वीडियो में किया। अब जो है साथियों हम जो है विश्व का जो महाद्वीप है, विश्व के सारे महाद्वीप है, उसके साथ महासागर है, उनके साथ महाद्वीपों में जो आपके शहर हैं, नगर हैं, उनकी विशेषताओं से जो प्रश्न सीधा-सीधा वनडे एग्जाम में पूछा जाता है और व्यापम में जो पूछा गया है, उन सारे प्रश्नों का संकलन यहाँ आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, आशा करता हूँ मेरी बातें आप लोग को समझ में आ रही है। तो पार्ट टू है साथियों, आज याद रखना, क्लियर। तो आइए अब जो है हम सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले हम अध्ययन कर लेते हैं कि विश्व किस प्रकार से है। तो यहाँ महोदय दिख रहे हैं, विश्व महोदय, ठीक है, मतलब ग्लोब तो नहीं बना सकते हम, जो है इसे क्या कर दिए हैं, एक ढांचे में इस प्रकार से संजो दिए हैं। तो अगर कहा जाएगा विश्व में कितने महाद्वीप हैं, तो विश्व में जो है कुल सात महाद्वीप हैं। ठीक है, अब सात महाद्वीपों में सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है, तो आपका कौन सा है, एशिया महाद्वीप। ठीक है, तो वन नंबर ले लेते हैं इन्हें। ठीक है, इसे एक बार क्रम से ही याद कर लेते हैं सभी महाद्वीप को। क्लियर। तो आइए देखें कि सबसे बड़ा महाद्वीप हमारा क्या है, एशिया महाद्वीप। क्लियर है। उसके बाद आपका अंध महाद्वीप या आपका दूसरा नंबर का महाद्वीप कहलाएगा अफ्रीका महाद्वीप। क्लियर है। पहला नंबर क्या बताया, एशिया महाद्वीप, दूसरा नंबर आपका अफ्रीका महाद्वीप। साथ याद करने हैं तो क्यों ना क्यों क्रम से याद करें, क्रम से याद करेंगे तो बड़े और छोटे का अंतर भी नहीं होगा। और प्रश्न ये देखने को मिलता है हमेशा कि निम्नलिखित आपका महाद्वीपों को जो है आप जो है बढ़ते क्रम में सजाइए, घटते क्रम में सजाइए, ठीक है, इनके आकार के, इनके क्षेत्रफल के अनुसार। क्लियर। तो आपका अफ्रीका महाद्वीप, उसके बाद क्या आएगा आपका थर्ड नंबर में, उत्तर अमेरिका महाद्वीप। पढ़ने का सलीका यही है, ठीक है। तो पहला एशिया महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप, उत्तर अमेरिका, उत्तर अमेरिका। फिर फोर्थ नंबर में आ जाएगा आपका क्या, दक्षिण अमेरिका। फिर महोदय यहाँ वाला जो है आपको महाद्वीप नहीं लिखाया गया है तो इसे कुछ इस प्रकार से डिजाइन कर दिया जाए। और ये जो है कौन से कलर के हैं, तो ये है श्वेत कलर के, या श्वेत महाद्वीप भी कहा जाता है, या इसे मूविंग कॉन्टिनेंट के नाम से भी जाना जाता है। यह है आपका क्या, अंटार्कटिक महाद्वीप। क्लियर है? अंटार्कटिक महाद्वीप, ठीक है, सफेद बना दिया हूँ भाई, याद रखना है। तो ये क्या नंबर के हो जाएंगे? तो ये फिफ्थ नंबर के महोदय हो जाएंगे। क्लियर? पहला क्या पढ़े? एशिया पढ़े, फिर अफ्रीका पढ़े, फिर उत्तर अमेरिका, फिर दक्षिण अफ्रीका और उसके बाद अंटार्कटिक महाद्वीप। सिक्स्थ नंबर में आते हैं हमारे यूरोप महोदय, मतलब यूरोप महाद्वीप, ठीक है, यूरोप महाद्वीप कौन सा नंबर आपका? Sixth number. क्लियर? उसके बाद आपके आते हैं यहाँ ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और बाकी द्वीप समूह को मिला के आपका सेवन्थ नंबर में ओशिनिया महाद्वीप और ऑस्ट्रेलिया भी याद रख सकते हैं इसे। क्लियर है? तो सात महाद्वीप क्षेत्रफल के अनुसार कुछ इस प्रकार से याद किया जा सकता है। क्लियर? पहला एशिया, दूसरा नंबर अफ्रीका, तीसरा आपका उत्तर अमेरिका, चौथा दक्षिण अमेरिका, पांचवा अंटार्कटिक महासागर, सॉरी अंटार्कटिक महाद्वीप, उसके बाद आपका छठवें नंबर का यूरोप और सातवें नंबर का आपका ओशनिया या ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप याद कर सकते हैं। क्लियर? याद करने के उद्देश्य से। क्लियर है? अब साथियों यहाँ से तो प्रश्न पूछता है, उसके बाद जो है आपके पांच महासागरों की चर्चा करनी है। दरअसल है चार, लेकिन जो है आपका पांच याद रखना है अपना, क्योंकि वन डे एग्जाम में पांच महासागरों की चर्चा। अब महासागर क्या होती है? सागर छोटा होता है भाई और महासागर बड़ा होता है, बस इतना याद रखना है। क्लियर? मेंस के सब्जेक्ट में बेहतर तरीके से सारा चीज़ आकलन करेंगे, गणना करेंगे और सारी चीज़ों को बेहतर तरीके से पढ़ेंगे। लेकिन जो प्रीलिम्स के अकॉर्डिंग जो थॉट्स हैं, जो आपके तथ्य हैं, उसे जो है हम प्रीलिम्स के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि परीक्षा बोलता है कि आपका क्या नहीं पढ़ना है, उसके अनुसार तैयारी की जाती है। मतलब कि सभी चीज़ों को पढ़ लोगे तो अगर जो परीक्षा उपयोगी तथ्य है जो लास्ट ईयर पूछा गया है या आपको उस प्रकार का पैटर्न होता है तो उसी के अनुसार जो है हमें पढ़ना चाहिए। क्लियर? तो आइए देखें साथियों कि सबसे बड़ा महासागर जो है आपका कौन सा है? आपका प्रशांत महासागर। ठीक है, स्पेसिफिक ओशन कहा जाता है इसे। ठीक है, दिख रहे हैं यहाँ। अब क्या है, ये ग्लोब है भाई। अब ग्लोब को अगर मान के चलिए ये वाला आपका प्रशांत महासागर है और इधर वाला प्रशांत महासागर है, ग्लोब को मैं इस प्रकार से खोल देता हूँ तो ये भी प्रशांत महासागर है और ये भी प्रशांत महासागर है, है ना। तो प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर। फिर उसके बाद इसे कहा जाता है आपका अंध महासागर या आपका अटलांटिक अटलांटिक महासागर। ये अंध महाद्वीप के पास है और आपका यहाँ से गुजरता है अंध महासागर, याद रखना है। ठीक है, अफ्रीका को अंध महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर? तो आपका क्या हो जाएगा, ये आपका आपका अटलांटिक महासागर या अंध महासागर। फिर महोदय यहाँ तक के आपके अर्ध महासागर या हिंद महासागर के नाम से जाना जाता है, तो आपका हिंद महासागर। यहाँ भी अब बंगाल है और यहाँ अरब सागर है, बताया था ना अभी इंडियन ज्योग्राफी पढ़ रहे थे तो। तो ये हो गया हमारे कितने, एक दो तीन, और चौथा नंबर का कौन सा है, तो चौथा नंबर अटलांट आर्कटिक महासागर। ठीक है, आर्कटिक महासागर, छिपा हुआ महासागर भी कहा जाता है इसे। क्यों? कि पृथ्वी जो है ना साथियों, वो किस प्रकार की है यहाँ बताऊं, जियोड शेप में, ठीक है। इसी के अध्ययन को जियोग्राफी बोलते हैं, ठीक है, ऊपर के अध्ययन को ज्योग्राफी कहा जाता है। तो आपका जियोड शेप में है, तो ये वाला पोर्शन जो है छुपा हुआ है, इसलिए क्या कहा जाता है इसे, विलुप्त सागर के नाम से भी जाना जाता है। तो आर्कटिक महासागर, यहाँ आपको, ठीक है, यहाँ पेंगुइन्स वगैरह मिलेंगे, यहाँ भी पेंगुइन्स वगैरह मिलेंगे आपको, ठीक है, ठंडे प्रदेशों में रहती है ना भाई। उसके बाद क्या याद रखना है, ये कितना हो गया, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, चार महासागर। और पांचवा महासागर या अंटार्कटिक महासागर नीचे में याद रख सकते हैं। और याद रखना है वनडे एग्जाम के अकॉर्डिंग याद रखना है साथियों कि वनडे एग्जाम में पांच महासागरों की चर्चा करेगा, जिसमें सबसे बड़ा कौन है आपका, प्रशांत महासागर। दूसरा नंबर कौन सा है आपका, अटलांटिक महासागर। फिर तीसरा नंबर कौन सा है आपका, नीचे, सॉरी तीसरा नंबर आपको ऊपर है आर्कटिक महासागर। चौथा याद रखना है आपका अंटार्कटिक महासागर और हिंद महासागर फिफ्थ नंबर याद रख सकते हैं। तो इस प्रकार के इस क्रम को भी याद रखना है। मतलब मैं ये कहना चाहूँगा साथियों कि कभी भी ज्योग्राफी हम पढ़ते हैं, भूगोल हम पढ़ते हैं, तो हमें याद रखना है कि मैप ओरिएंटेड सारी चीज़ें हमें याद होनी अनिवार्य है। क्लियर है? पढ़ने का अप्रोच भी बताएंगे, सेल्फ स्टडी तो आप करते होंगे, तो पढ़ने पढ़ने का अप्रोच भी जो है रखें। ज्योग्राफी अगर पढ़ रहे हैं तो आप मैपिंग करके पढ़ें बेहतर तरीके से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए साथियों प्रश्न से प्रारंभ करते हैं, बाकी चीज़ें बाद में नक्शे दिखाएंगे। अब है संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल, मरुस्थल यानी क्या होता है भाई, जहां आपका 25 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है। और जाने तो आप मूवी वगैरह में देखे होंगे, शूटिंग होता है गाने वगैरह का वहाँ, तो वो भी क्या है, मरुस्थल है, मतलब रेगिस्तान याद रखना है, राजस्थान वाला क्षेत्र हमारा, ठीक है, मैक्सिमम पार्ट राजस्थान का है ना, मरुस्थलीय क्षेत्र, ठीक है। तो सबसे बड़ा मरुस्थल कहा जाएगा अगर दुनिया में कहेगा या विश्व में, तो सहारा मरुस्थल। और ये कहाँ है साथियों? तो ये है अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। कहाँ है? अफ्रीका महाद्वीप में। आओ ले चलें तुम्हें अफ्रीका महाद्वीप। इधर उधर नहीं सुनना है, पढ़ाई लिखाई करना है, सब इंस्पेक्टर बनना है, ठीक है। तो ये दिख रहे हैं दूसरे क्रम के अफ्रीका महाद्वीप, और ये अफ्रीका महाद्वीप में, अफ्रीका महाद्वीप के उत्तर में स्थित है आपका कौन सा, आपका सहारा का मरुस्थल। क्लियर है? ऐसे याद रखना है। आगे बढ़े, आइए साथियों, अगला है मरुस्थल परिभाषित किया जाता है उस क्षेत्र के रूप में जहां तापमान 42 डिग्री से भी कम अधिक रहता है। देखते हैं आगे, कोई पादप ना पाया जाए, ऐसा नहीं है, कैक्टस मिलता है भाई वहाँ, ठीक है। वार्षिक वर्षा 25 सेंटीमीटर से कम होती है, ये वाला पॉइंट बिल्कुल सही है। जहां वार्षिक वर्षा 25 सेंटीमीटर से कम होती है ना, उस क्षेत्र को मरुस्थल घोषित कर दिया जाता है, ठीक है, है ना। तो इस प्रकार से इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, जहां वार्षिक वर्षा 25 सेंटीमीटर से भी कम होती है। क्लियर है? आगे बढ़े साथियों, आइए टकला मकान मरुस्थल अवस्थित है। बताओ भाई, टकला मकान मरुस्थल अजीब सा नाम लग रहा होगा, लेकिन एसएससी के एग्जाम में दो तीन बार पूछ चुका है इसे, ठीक है, मतलब एक दो बार जरूर पूछा है टकला मकान मरुस्थल। तो टकला मकान मरुस्थल जो है ना आपका एशिया महाद्वीप के उत्तर में चाइना और मंगोलिया के बीच में स्थित है टकला महा सो आपका मरुस्थल, टकला मकान मरुस्थल, ठीक है। ऐसा लग रहा है कि किसी टकले का मकान है, लेकिन ऐसा नहीं है भाई, है ना, इस जगह का नाम है टकला मकान। वैसे चाइना में है तो वो लोग कुछ भी नाम रख सकते हैं और कुछ भी खा सकते हैं, तो इस प्रकार से याद किया जा सकता है आपका क्या, टकला मकान मरुस्थल कहाँ है, चीन में है। आओ नक्शे में इसे दिखाता हूँ, आओ ले चले नक्शे की तरफ आप लोग को। आओ, ये दिख रहा है एशिया महाद्वीप, ये आपका मंगोलिया वाला क्षेत्र और ये आपका मतलब चाइना वाला क्षेत्र। तो ये मरुस्थली क्षेत्र है यहाँ, और ये मरुस्थली क्षेत्र जो है आपका क्या है, टकला मकान मरुस्थल वाला क्षेत्र। क्लियर है? आगे बढ़े, आइए साथियों आगे बढ़ते हैं। अब गोबी मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो टकला मकान मरुस्थल मंगोलिया और चीन के बीच में, और स्पेसिफिक बोलेगा मंगोलिया में कौन सा है आपका मरुस्थल, तो आपका कौन सा है, गोबी मरुस्थल, ठीक है। गोभी भी याद रख सकते हो, गोभी याद रखना है लेकिन गोभी भी याद रख सकते हो, कहाँ, मंगोलिया में, ठीक। लेकिन गोभी मत याद रखो, ये भारतीय व्यंजन है तो वहाँ से आप नहीं रिलेट कर पाओगे, वहाँ का व्यंजन पूरा कोरोना वायरस जैसे रहता है। क्षमा चाहूँगा साथियों, आगे बढ़ते हैं, आइए, ठीक। आओ भाई, पृथ्वी का सर्वाधिक शुष्क क्षेत्र कौन सा है? पृथ्वी का सर्वाधिक शुष्क क्षेत्र कहेगा तो आपका है आटाकामा मरुस्थल, जो कि दक्षिण अमेरिका में स्थित है। कहाँ है? दक्षिण अमेरिका में। आओ लेके चलता हूँ। दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल, कई बार प्रश्न दोहराया गया है, ठीक है, तो याद रखिएगा दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है आपका थार मरुस्थल। कौन सा है? थार मरुस्थल। और थार मरुस्थल याद रखना है साथियों कहाँ है, तो आओ ले चलूं वहां मैं आप लोग को। खाली घूमना है आज के सेशन में, ठीक है, विशेषताएं जाननी है और घूमना है, ये तो जरूरत नहीं है भाई इसकी। आओ थार मरुस्थल को नए कलर से बना ले। ये वाला क्षेत्र थार का मरुस्थल है, पूरा भारत के पश्चिमी क्षेत्र में, ठीक है। थार मरुस्थल याद रहेगा। दक्षिण एशिया, ये दक्षिण एशिया कहलाएगा ना भाई, ये एशिया है, एशिया का दक्षिण भाग दक्षिण एशिया, ठीक। आगे बढ़े, आओ कहाँ गया थार, आगे बढ़े, आइए। ग्रेट विक्टोरियन मरुस्थल कहाँ स्थित है? तो याद रखना है साथियों, ग्रेट विक्टोरियन मरुस्थल ओशिनिया महाद्वीप के ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। कहाँ स्थित है? ओशिनिया महाद्वीप के ऑस्ट्रेलिया में स्थित है आपका ग्रेट विक्टोरियन मरुस्थल। आओ ले चलते हैं वहां आप लोगों को।
ये तो मरुस्थल दिख गए भाई पूरा, आओ सब मरुस्थल देख लेते हैं, ये तो है, ठीक है। देखो ये यहाँ अभी क्या पढ़ रहे थे अपन लोग, ऑस्ट्रेलिया, तो ऑस्ट्रेलिया में है ग्रेट विक्टोरियन मरुस्थल, जूम करके देखते जाइएगा। उसके बाद आपको कॉर्नर में मिलेगा ग्रेट सैंडी मरुस्थल, ठीक है। क्या हो गया भाई, नाराज हो गए? कोई बात नहीं, मत होइए नाराज, ठीक है। तो आपका क्या होगा, सैंडी मरुस्थल। फिर उसके बाद सहारा मरुस्थल वाला क्षेत्र ये, ठीक। बोर्ड महोदय थोड़ा नाराज हो गए हैं, क्षमा चाहूँगा, इसके लिए यहाँ जाना पड़ेगा, ठीक, ठीक है। सहारा मरुस्थल, सहारा मरुस्थल ये तो हो गया आपका क्या, सैंडी मरुस्थल ऑस्ट्रेलिया में। सिम्पसन है, तनामी मरुस्थल है, गिब्सन मरुस्थल यहाँ मिलेगा। ये आपको मिलेंगे कहाँ, थार मरुस्थल ये वाला क्षेत्र है, थार मरुस्थल वाला। गोबी मरुस्थल बताया आपको कहाँ है, तो आपका मंगोलिया में है। टकला मकान कहाँ है, तो टकला मकान कहाँ है आपका, चाइना में है, और मंगोल दोनों क्षेत्र में है। कारामुक मरुस्थल वाला क्षेत्र मिलेगा आप लोग को, ये ईरान के आसपास वाले क्षेत्र में। सहारा मरुस्थल देखो कितना बड़ा मरुस्थल है, ठीक है। उसके बाद आपको कहाँ, अफ्रीका और आपका एशिया महाद्वीप के बीच में मिलेगा अरेबियन मरुस्थल, ठीक है। ये गल्फ कंट्री वाला एरिया में, गल्फ कंट्री मतलब कि आपका अरब देशों के पास वाला क्षेत्र देखते होगे ना, आ, मतलब वीडियो वगैरह आता होगा, अल हबीबी ऐसा कुछ है ना, तो याद रखना है अरेबियन मरुस्थल। फिर उसके बाद है आपका ये आपका उत्तरी अमेरिका में है आपका क्या, यूएसए यूएसए वाले क्षेत्र में, ठीक है, आपका ग्रेट साल्ट लेक मरुस्थल वाला, ठीक है, ग्रेट बेसिन है यहाँ। फिर उसके बाद आटाकामा मरुस्थल, ये देखो आटाकामा मरुस्थल का लोकेशन भाई इधर बता दिया था, क्षमा चाहूँगा, ये पूरा आटाकामा मरुस्थल मिलेगा, ठीक है। अब ये क्यों है आगे में पढ़ेंगे अपन, ठीक है। उसके बाद है आपका पेटागोनिया मरुस्थल है यहाँ दक्षिण में, कहाँ, दक्षिण अफ्री दक्षिण अमेरिका वाले आपके महाद्वीप में, क्लियर। तो इस प्रकार से इन मरुस्थलों को जानना हमारे लिए अनिवार्य है। यहाँ से प्रश्न पूछ जाएगा, सारे जो है प्रश्न में पूछे गए तथ्य इसमें डाल दिया गया है, क्लियर। आगे बढ़े साथियों, आओ, दिख रहा है ना आप लोग को ये, ठीक, देखूं भाई, हाँ दिख रहा है, ठीक। तो इसे जो है आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक। वैसे Pdf वगैरह तो मिल ही रहा है, प्रोवाइड किया जा रहा है आप लोग को, है ना। तो ये हो गया आपका ऑस्ट्रेलिया में ग्रेट विक्टोरियन मरुस्थल। आगे बढ़ते हैं, आओ। अगला है सवाना का सर्वाधिक विस्तार है। सवाना है क्या भाई? ये घास का मैदान है सवाना, स्पेशल जो है आपका सवाना <coughs> वन के रूप में आपका ये हम मिलेगा अफ्रीका में, अफ्रीका महाद्वीप में। आओ अब जो है पूरे घास के मैदान को देख लें, ठीक है। प्रश्न इससे पूछेगा तो बिल्कुल कहीं से भी कंफ्यूज नहीं होना है। आ जाओ भाई, पूरे घास के मैदान, विश्व के प्रमुख घास के मैदान। तो देखो सवाना क्या बताया मैंने आपको, अफ्रीका महाद्वीप में है।
वेल्ड भी है दक्षिण अफ्रीका वाले क्षेत्र में। कैंपास वाले वन मिलेंगे आपको, मतलब आपके घास मिलेंगे। सेलवास, लोनास, ठीक है, पंपास, पंपास दक्षिण अमेरिका में कई बार प्रश्न पूछा है, पंपास कहाँ मिलते हैं? तो पंपास आपका घास मिलते हैं, घास के मैदान मिलते हैं कहाँ? दक्षिण अमेरिका में, याद रखना है इसको बिल्कुल, है ना। उसके बाद क्या है आपका टुंड्रा वनस्पति कहाँ मिलेगा? जहाँ जहाँ ठंड मिलेगी वहाँ वहाँ टुंड्रा वनस्पति मिलेगा, ठीक है। टुंड्रा वनस्पति जहाँ मिलेगा वहाँ पेंगुइन मिलेगी, जहाँ पेंगुइन मिलेगी वहाँ जो है आपका पेंगुइन मिलेगी। तो याद रखना है आपका ये वाला क्षेत्र जो है आपका क्या है, आपका ठंडा प्रदेश है इस तरफ, तो आपका टुंड्रा वनस्पति यहाँ याद रखना है। तो इस प्रकार के आपके घास के मैदान याद होना जरूरी है। जैसे यहाँ आपको पश्चिम एशिया वाले क्षेत्र में स्टेपी मिलेगा, पुस्टाज मिलेगा यूरोप वाले, वो यूरोप के क्षेत्र में, यूरोप आपके महाद्वीप में। क्लियर है? तो इसे एक बार स्क्रीनशॉट लें, रोकें वीडियो को और बेहतर तरीके से याद रखें। और बार बार जब याद रखें तो याद रखते जाएं, ये जो है एशिया महाद्वीप है, अफ्रीका महाद्वीप है, उत्तर अमेरिका है, दक्षिण अमेरिका है और बाकी जितने भी आपके मैंने बताया। क्लियर है? डाउन्स मिलेगा ऑस्ट्रेलिया में, इसे मत भूलिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला है अफ्रीका में मिला सवाना। आगे बढ़े, ठीक है। छत्तीसगढ़ वाले सर पढ़ा रहे हैं सुआ, तो वो वाला सुआ तरी हरी नाना नहीं है ना, वो सवाना जो है घास का मैदान है, ठीक। आगे बढ़े, अगला बढ़ते हैं, निम्नलिखित महाद्वीपों में से किसमें देशों की संख्या अधिकतम है? तो अफ्रीका महाद्वीप है ना साथियों, यहाँ जो है आपका क्या है, देशों की संख्या सबसे अधिक है, याद रखना है। क्लियर? आओ साथियों आगे बढ़े। निम्नलिखित में कौन महाद्वीप के क्षेत्रफल का सही अनुक्रम है? ओके, अवरोही क्रम में, डिसेंडिंग ऑर्डर में, मतलब कि पहले बड़ा फिर छोटा फिर छोटा फिर छोटा, ऐसे प्रकार से पूछा है। तो देखें भाई, हमको तो मालूम है कि एशिया महाद्वीप सबसे बड़ा है, तो यहाँ एक ही में एशिया महाद्वीप दिख रहा है। देखो पूछने वाले ने प्रश्न को घुमाया, लेकिन आपको सोचने वाले को स्मार्ट वे पे क्वेश्चन का आंसर लगाना है। तो मैं हमेशा बताता हूँ कि क्वेश्चन जब भी लगाएं तो एक बार चारों चक्षु खोल के पहले जो है ऑप्शन पे ज़रूर नज़र करें, तो ऑप्शन से भी बहुत सारे क्वेश्चंस बन जाते हैं। क्लियर? तो इस प्रकार से इसे याद रखना है। क्लियर है? इतना क्लियर है? आगे बढ़े, आइए। विश्व के दो सबसे छोटे महाद्वीप हैं। ठीक है भाई, हमने क्रम देखा, क्रम क्या देखा हमने, आओ यहाँ बता दें आपको क्रम। ये तो ऑप्शन में हमें क्या मिलेगा, एक तो या तो मिलेगा सिक्स्थ या मिलेगा आपका सेवन्थ, ठीक है। फिफ्थ ये है, सिक्स्थ और सेवन्थ हमें मिलेगा। सिक्स्थ और सेवन्थ क्या है आपका, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया। कहाँ गए भाई प्रश्न महोदय? हम्म, विश्व के दो सबसे छोटे महाद्वीप, तो विश्व के सबसे दो छोटे महाद्वीप में हमको मिलेगा क्या? आपका ऑस्ट्रेलिया और यूरोप। तो जहां ऑस्ट्रेलिया और यूरोप दिखेगा आंख बंद करके आंसर लगाएंगे और आगे बढ़ेंगे। ये रहा। तो इस प्रकार से क्रम याद करने बोला हूं तो वैसे याद करना अनिवार्य है। और मैप ओरिएंटेड अपने से कुछ भी नक्शा बनता है, अगर अफ्रीका ऐसे बन जाता है तो कुछ भी नहीं करना है, ये अफ्रीका है, ठीक है। उसके बाद यहाँ एशिया है, अपने हिसाब से बना लेना है। फिर यहाँ क्या है आपका, यहाँ आपका समुद्र छोड़ देंगे, आपका कौन सा अंध महासागर, और इधर जो है आपका उत्तर अमेरिका बना लिया, इधर दक्षिण अमेरिका बना लिया। बार बार प्रैक्टिस करना है। इसका बताने का कारण ये है कि जितना प्रैक्टिस करेंगे आप जल्दी उतना आपको याद होगा। क्लियर है? आगे बढ़े, आइए। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? ऑस्ट्रेलिया और यूरोप। दो बार करा दिया क्या आंसर? कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। ये निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीप संसार में सर्वाधिक मध्य ऊंचाई मध्य ऊंचाई वाला है? मध्य ऊंचाई वाला महाद्वीप, तो याद रखिएगा मध्य ऊंचाई वाला महाद्वीप जो है आपका दक्षिणी ध्रुव अंटार्कटिक महाद्वीप को कहा जाता है। ठीक है, क्लियर है। मध्य ऊंचाई वाला दक्षिणी ध्रुव को कहा जाता है, मतलब अंटार्कटिक को कहा जाता है। क्लियर, आगे बढ़े, आइए। निम्न में से सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? देखो भाई, सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा होगा? अंटार्कटिका, एशिया, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया। याद रहेगा तुरंत लग जाएगा। ठीक है, सिक्स सेवंथ मतलब ऑस्ट्रेलिया। आगे बढ़े, याद रहेगा, बार बार बोल रहा हूँ क्रम याद रखना जरूरी है। यहाँ से प्रश्न पूछ बैठा तो बिल्कुल किसी प्रकार से जो है सवाल नहीं उठना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। ये विश्व की सबसे ऊंची चोटियां किस प्रकार के पर्वतों में पाई जाती हैं? बताओ, विश्व की सबसे ऊंची चोटियां कौन से पर्वत में हैं? तो हमारे जो आदरणीय सम्माननीय हिमालय पर्वत जी हैं, ठीक है, इस प्रकार से नक्शा बता देता हूँ, कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। ये जो है आपका इस प्रकार से फैला हुआ है, ठीक है, और ये अराकान योमा तक के अंडमान निकोबार भी जो है हिमालय का विभाग है। ये जो है आपका नवीन और आपका मोड़दार पर्वत, या इसे ही वलित पर्वत कहा जाता है। ये मोड़दार पर्वत जो है इसी में ही हमेशा क्या मिलेगा? सबसे ऊंची चोटी, और हिमालय जो है उसमें सबसे ऊंची चोटियां प्राप्त होती है हमें। तो आपका नवीन मोड़दार पर्वत इसका जो है आपका आंसर आएगा। ठीक है, हमारे हिमालय हिमालय पर्वत की विशेषता क्या है कि ये क्या है, नवीन एवं मोड़दार पर्वत, या इसे ही वलित पर्वत भी कहा जाता है। तो याद रखिएगा, ऐसे प्रश्न आपको देखने को मिले तो छूटना नहीं चाहिए। तो विश्व में सबसे ऊंची चोटी जिसके प्रकार पर्वत पाई जाती है वो आपका नवीन एवं मोड़दार पर्वत होती है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं, आइए।
अगला प्रश्न है हमारा, विश्व की सर्वाधिक लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो विश्व की सबसे सर्वाधिक लंबी बोल रहे हैं ना, ऊंची नहीं है, ऊंची और लंबी में कंफ्यूज नहीं होना, ये वर्ड जरूर याद रखिएगा, लंबी, ठीक है। हमने इससे पहले क्या पढ़ा, ऊंची पर्वत श्रृंखला पूछेगा विश्व की, तो कौन सी आपकी? हिमालय पर्वत श्रृंखला। लेकिन सबसे आपका क्या बोलते हैं, अगर कहेगा कि आपका सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है तो आपका है एंडीज पर्वत श्रृंखला। कौन सी है आपकी? आपका एंडीज पर्वत श्रृंखला, जो कि आपका दक्षिण अमेरिका में फैली। कहाँ है? दक्षिण अमेरिका में फैली है। आओ नक्शों की ओर लेके चलता हूँ। कहाँ गए भाई, कहाँ गए महोदय? दक्षिण अमेरिका कहाँ से लाऊं भाई, यहीं से ले आता हूँ ना। देखो ये दक्षिण अमेरिका दिख रहे हैं, ठीक है। अरे बाप रे, पूरा गायब हो गया। कोई बात नहीं, महोदय नाराज रहते हैं ना कभी कभी। तो आपको ये दक्षिण अमेरिका दिख रहा है, बिल्कुल इनको छेड़छाड़ नहीं करना है। तो ये जो है आपके इसके पश्चिमी तट वाला क्षेत्र जो है पूरा आपका क्या कहलाएगा, पूरा आपका एंडीज पर्वत श्रृंखला, सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला। लगभग लगभग ये जो है सात हज़ार मतलब इसका एवरेज है, और कई हज़ार किलोमीटर में फैला हुआ है, ठीक है। इसकी चौड़ाई कहा जाएगा तो आपका कहा जाता है दो सौ किलोमीटर की चौड़ाई है इसकी, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए। सात हज़ार मीटर जो है इसकी ऊंचाई है, मैं मतलब एवरेज ऊंचाई है इसकी। आगे बढ़ें, आओ कहाँ गया आपका एंडीज पर्वत श्रृंखला। आगे बढ़ें, अगला है हिमालय का विस्तार अराकान योमा जिस देश में स्थित है वह है, तो अराकान योमा पर्वत जो है कहाँ है आपका, म्यांमार में है साथियों, ठीक है, जो कि आपका म्यांमार के क्षेत्र में है। और ये किसका भाग है, हिमालय का भाग है। अंडमान निकोबार भी किसका भाग है आपका, हिमालय का भाग है। क्लियर है। तो अराकान योमा की पर्वत जो कि हिमालय में स्थित है, अराकान योमा में। क्लियर। आगे बढ़े, आइए। किस महाद्वीप में एटलस पर्वत स्थित है? तो याद रखना है साथियों कि एटलस जो है ना, एटलस जो है अफ्रीका में है, और रॉकी जो है वो आपका रॉकी पर्वत श्रृंखला जो है आपका कहाँ है, वो है उत्तर अमेरिका में। कहाँ है? उत्तर अमेरिका में है आपका रॉकी। तो रॉकी याद रख सकते हैं, उत्तर अमेरिका में है। क्लियर। तो इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़े, आइए। संसार का सबसे बड़ा द्वीप, संसार का सबसे बड़ा द्वीप जो है वो है ग्रीनलैंड, जो कि उत्तर अमेरिका में है। आओ ले चले नक्शे में आप लोग को फिर से। कहाँ है भाई नक्शा महोदय? ये रहा, ये रहा ग्रीनलैंड वाला क्षेत्र, ठीक है। ये संसार का सबसे बड़ा क्या है, द्वीप है। क्लियर। आगे बढ़े साथियों, आइए आगे बढ़े। अब ले चलें प्रश्न की ओर, ठीक। कहाँ गए आपके ग्रीनलैंड? आगे बढ़े, आइए। निम्नलिखित में से किस द्वीप समूह को शीप द्वीप कहा जाता है? तो आपका फरो द्वीप जो है इसे कहा जाता है शीप द्वीप, ठीक है। सर्च करके बताओ कहाँ है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए।
दुनिया में सबसे बड़ा ग्रीनलैंड के बाद द्वीप कौन सा है? तो याद रखिएगा जो आपका गिनी द्वीप है, गिनी द्वीप है जो आपका ऑस्ट्रेलिया के ऊपर, ऑस्ट्रेलिया के ऊपर गिनी, गिनी द्वीप है, वहां स्थित है आपका क्या, दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप जो कि ग्रीनलैंड के बाद है। ग्रीनलैंड तो पढ़ा है मैंने कि ग्रीनलैंड जो है सबसे बड़ा द्वीप है, लेकिन इसमें भी पूछ दिया कि ग्रीनलैंड के बाद कौन सा सबसे बड़ा द्वीप है, तो आपका न्यू गिनी है। और आपका ग्रीनलैंड के बाद ना, ग्रीनलैंड के बाद सबसे बड़ा द्वीप जो है आपका न्यू गिनी है, और ये ऑस्ट्रेलिया में है। आप लोग को दिखा रहा हूँ कहाँ है, कहाँ है भाई नक्शे महोदय, ये नक्शे महोदय है ना। थोड़ा सा इसको ले लेते हैं और ये वाला पोर्शन मिटा देते हैं अभी, है ना। ये मिट गया, बिल्कुल मिट गया। तो ये वाला जो क्षेत्र है ना, ये गिनी द्वीप जो है ये सबसे बड़ा द्वीप है आपका, किसके बाद, ग्रीनलैंड के बाद। क्लियर, आगे बढ़े, आओ आइए, कहाँ गए महोदय, प्रश्न क्रमांक 22, मेडागास्कर सबसे बड़ा द्वीप है, तो मेडागास्कर द्वीप है आपका कहाँ का, तो याद रखना है आपका हिंद महासागर का। कहाँ, हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है आपका, मेडागास्कर द्वीप। ठीक, आगे बढ़ते हैं, आइए अगला, सूची एक को सूची दो से मिलाइए। आओ भाई, पुराना नाम नया नाम, ओहो ये बड़ा वो वाला क्वेश्चन है, मतलब पेचीदा क्वेश्चन। देखें भाई तो क्या होगा इसका, देख लें कि आपका श्याम मेसोपोटामिया, तो मुझे पता है मेसोपोटामिया को जो है वो आपका इराक वाला क्षेत्र है, तो थर्ड का फोर्थ आएगा, ठीक है, मेसोपोटामिया के इराक। चलो इसमें मेरे को ये मालूम था, तो थर्ड का फोर्थ कहाँ दिखा रहा है, इसको अगर हम छोटा करें, नहीं हो रहे हैं क्या महोदय, इसमें आओ ना भाई, नहीं हो रहे हैं, तो ये लास्ट वाला ऑप्शन है थ्री थ्री वन फोर टू, ठीक, तो फोर मैं इधर से निकाला हूँ भैया, है ना, मेरे को मालूम है मेसोपोटामिया फोर है। फिर उसके बाद है बर्मा, बर्मा, तो यही होगा इसका आंसर, यही होगा भाई इसका आंसर। देखो आप मिलाते हैं, ऐसे स्मार्ट वे भी चलना है अगर प्रश्नों पे अगर आपका दिमाग जाता है तो। क्लियर हूँ, जो है आपका इराक वाला जो क्षेत्र है उसको मेसोपोटामिया कहा जाता है। तो तीसरा हो जाएगा फर्स्ट का, तो आपको श्याम दिख रहा है तो इसका हो जाएगा थर्ड, ठीक है। आपका वन क्या हो जाएगा, फार्मोसा वन हो गया, ताइवान वाला क्षेत्र, ठीक है, फार्मोसा कहा जाता था उसको। बर्मा वाला क्षेत्र म्यांमार, सही तो है, बर्मा को म्यांमार बोलते थे, ठीक है, मतलब आपका म्यांमार को बर्मा बोलते थे, क्लियर। तो पुराना नाम इस प्रकार से भी प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, तो छूटना नहीं चाहिए, क्लियर। आइए आगे बढ़े। उसके बाद है जिम्बाब्वे पहले जाना जाता था, ओके ठीक है, किसी दक्षिण रेडिश रोडेशिया, ओके हाँ, दक्षिणी रोडेशिया के नाम से जाना जाता था, ठीक है। तो इस प्रकार से इसे इसका आंसर ये होगा। आगे बढ़े, आइए अगला प्रश्न है हमारा तेईसवीं समानांतर, अच्छा अड़तीसवीं लिखा है भाई, अड़तीसवीं समानांतर सीमा रेखा निम्नलिखित में से किन दो, दो होगा भाई, ये दो नहीं होगा, देशों को विभाजित करती है, ठीक है, देख लेते हैं। तो आपका हाँ ये जो है आपका इसको उत्तर अमेरिका, उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया से है ये अड़तीस डिग्री चैनल, ठीक है। तो ये याद रखना है, मतलब अक्षांशीय रेखा यहाँ से इसका ये आंसर होगा साथियों, उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया इसका आंसर होगा। बताओ उत्तर कोरिया के अभी प्रमुख कौन है, मतलब प्रेसिडेंट कौन है, और दक्षिण कोरिया के प्रेसिडेंट कौन है, ठीक है। उत्तर कोरिया वाले महोदय को जानते ही होंगे सब। आगे बढ़े, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी देश और राजधानी सुमेलित नहीं है? चीन की राजधानी बीजिंग है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रिया है, ऑस्ट्रिया सॉरी ऑस्ट्रेलिया नहीं, वो तो वियना कहाँ से हो गया, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी सिडनी, ठीक। तो ऑस्ट्रिया जो है वियना है। जापान क्योटो, क्योटो नहीं है भाई, टोक्यो है, यही होगा इसका आंसर। जब जापान की राजधानी टोक्यो है ना कि क्योटो है। थाईलैंड की बैंकॉक है, क्लियर। तो राज्य और राजधानी से सीधा प्रश्न पूछा जाता है, देश और राजधानी से, तो इसे भी याद रखना है, क्लियर। आगे बढ़े, अगला प्रश्न है हमारा साथियों, अलास्का निम्नलिखित में से किस देश का हिस्सा है? ओके ठीक है, तो अलास्का याद रखना है साथियों, संयुक्त राज्य अमेरिका, क्या होगा आपका, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का एक क्या है आपका आ, मतलब नगर है, क्लियर। आगे बढ़े, आइए, कंधार स्थित है, तो कंधार कहाँ है आपका स्थित? तो कंधार स्थित है दक्षिण अफगानिस्तान वाले क्षेत्र में आपका स्थित है कंधार, ठीक है, याद रखना है। कंधार से अगर ऐतिहासिक पृष्ठभूमि समझे तो अशोक के क्या बोलते हैं शिलालेख वगैरह समकालीन रहे हैं उधर से। उसके बाद जो है आपका अफगानिस्तान वाले भारत के पश्चिमी क्षेत्र में है, तो कंधार से जो है आपका प्रश्न पूछा जा सकता है। अरे बहुत वहाँ तमाशा हुआ है ना भाई, ठीक है, क्या था बताइएगा कमेंट बॉक्स में, दिमाग में नहीं आ रहा है, ठीक। मैक्सिको देश स्थित है, तो याद रखना है साथियों, जो आपका उत्तर अमेरिका महाद्वीप है इसी में क्या है आपका मैक्सिको, क्लियर है, उत्तर अमेरिका में मैक्सिको है। आगे बढ़ें, आगे है निम्नलिखित में से कौन पक्षियों का महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? तो याद रखना है साथियों कि दक्षिण अमेरिका जो है ना, इसे जो है आपका क्या कहा जाता है, पक्षियों का महाद्वीप, क्योंकि यहाँ बहुत मतलब आपका किस्म किस्म के जो है पक्षी आपका दक्षिण अमेरिका वाले क्षेत्र में पाया जाता है। बहुत सारे विविधतात्मक रूप से पक्षियों की वैरायटीज, मतलब पक्षियों के जो है आपके क्या बोलेंगे उसे, मतलब प्रजातियां पाई जाती हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है। आइए साथियों आगे बढ़ते हैं।
अगला है हमारा सुमेलित कीजिए, ठीक है भाई, नियाग्रा प्रपात, फिर हजारों झील की भूमि, हाँ देखो ये विशेषताएं हैं सबकी ना, तो आपका क्या हो जाएगा, नियाग्रा जलप्रपात कहाँ है, नियाग्रा जो है वो न्यूयॉर्क सिटी में है, मतलब न्यूयॉर्क सिटी में नहीं, मतलब न्यूयॉर्क में है, चार होगा इसका। फिर इसके बाद हजारों झीलों की भूमि फिनलैंड को कहा जाता है, फिनलैंड को कहा जाता है आपका हजारों झील की भूमि। एफिल टावर कहाँ है, तो एफिल टावर कहाँ है, पेरिस में, घूमने जाना कभी, अधिकारी बन जाओगे तो, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, विश्व की छत कहा जाता है पामीर के आपके पहाड़ को, तो पामीर का पहाड़ क्या है आपका, विश्व का छत, तो क्या हो जाएगा, ए, ए का जो है फोर हो गया, बी का जो है थ्री हो गया, थ्री का फोर थ्री टू वन तो है भाई, उल्टा वो लिख दिया है बस, ठीक है। आगे बढ़े, आइए, निम्नलिखित में से कौन धूम्र नगर के नाम से जाना जाता है, तो याद रखिएगा शिकागो जो है वो आपका धूम्र नगर के नाम से जाना जाता है। यहाँ बहुत जो है धूम्र नगर क्या है, मतलब कि धूम्रपान का सेवन बहुत करते हैं, सेहत के लिए हानिकारक है, बिल्कुल किसी प्रकार का धूम्रपान करना ही नहीं है। आप लोग फिजिकल कर रहे हो और जो है अपने स्वस्थ शरीर को क्या करना है, स्वस्थ रखना है, ठीक। ये सिर्फ जो है पुरुषों के लिए कह रहा हूँ, और आपका अगर बुरा लगा होगा तो क्षमा चाहूँगा भाई, लेकिन आप लोग को स्वस्थ रहना है और सब इंस्पेक्टर बनना है। मैं ये जो है आशा करता हूँ कि आप ज़रूर जो है सब इंस्पेक्टर की वर्दी अपने शरीर में चढ़ाएं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये अगला है आपका पूर्वी समुद्र की स्वामिनी का नाम आपका का नाम बताइए। तो आपका ये है पूर्वी समुद्र की स्वामिनी, पूर्वी समुद्र की स्वामिनी कहा जाता है श्रीलंका को। किसे कहा जाता है, श्रीलंका को। क्लियर, श्रीलंका को जो है पूर्वी समुद्र की आपकी स्वामिनी के रूप में जाना जाता है। श्रीलंका में बहुत विवाद चल रहा है ना, विशेषता पूछ दिया तो ठीक है, तो आपको याद रखना है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। अगला है हमारा किस देश को श्वेत हाथी की भूमि कहा जाता है, तो याद रखिएगा श्वेत हाथी जो है ना थाईलैंड में इसे बहुत पवित्र माना जाता है। थाईलैंड कहाँ है आपका, थाईलैंड है हमारे आ, मतलब भारत के पूर्व में स्थित है थाईलैंड। और थाईलैंड में जो है आपका इसको बहुत ही क्या माना जाता है आपका श्वेत हाथी मतलब श्वेत हाथी को बहुत ही पवित्र माना जाता है, इसे पूजा जाता है। तो याद रखना है श्वेत हाथी की भूमि के नाम से जाना जाता है थाईलैंड। क्लियर, आगे बढ़े, आइए। अगला है सूर्योदय का देश नाम से कौन देश प्रसिद्ध है, लगाओ आंसर, ठीक है। भारत में सूर्योदय की भूमि किसे कहते हैं, इसका आंसर बताइएगा। मैं बता दूं कि जापान को जो है आपका सूर्योदय की भूमि के नाम से जाना जाता है, क्योंकि जापान में कहा जाता है कि आपका पृथ्वी जो है घूर्णन करके सबसे पहले वहाँ उसका मतलब सूर्य का उदय होता है। आगे बढ़े, आइए। निम्न देशों में से किसे झीलों की वाटिका कहा जाता है, तो फिनलैंड को झीलों की वाटिका कहा जाता है। क्लियर, झीलों की वाटिका फिनलैंड, झीलों की वाटिका फिनलैंड, याद रखना है। क्लियर, आगे बढ़े, आइए।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे स्वर्ण द्वार का नगर भी जो है कहा जाता है? ठीक है, तो याद रखिएगा सैन फ्रांसिस्को, सैन फ्रांसिस्को जो कि आपका अमेरिका में है, उसे क्या कहा जाता है? आपका स्वर्ण द्वार का नगर कहा जाता है। इसका एक दृश्य जो है आप ज़रूर देखें किसमें, एक बार गूगल सर्च करके, और ये बहुत ही क्या है, मतलब मनमोहक जगह है। क्लियर, तो आगे बढ़ते हैं। ये अगला है बरमूडा त्रिभुज। ओ हो हो हो, कहाँ है बरमूडा त्रिभुज भाई? पश्चिमी उत्तरी अटलांटिक महासागर में है। पश्चिमी उत्तरी अटलांटिक महासागर, यही आंसर सही होगा। और याद रखना है ये बरमूडा ट्रायंगल में जो भी चीज़ जाता है वो वापस नहीं आता है। ठीक है, अब इसकी विशेषता इस प्रकार से है कि यहाँ कुछ जो है है मतलब बहुत सारे आपके कहा जाएगा कि अगर मतलब अंधविश्वास रूप से बहुत सारी चीज़ें मानी जाती है और जो है पृथ्वी की वहाँ गुरुत्वाकर्षण क्षमता ज़्यादा है या अन्य बहुत सारी चीज़ों वैज्ञानिकों ने जो है खोज निकाला है अभी तक के वहाँ के आसपास क्षेत्रों को जान के। ठीक है, वहाँ अभी तक के कोई नहीं पहुँच पाया। ठीक है, और पहुँच भी पाया होगा तो मेरे को अपडेट नहीं, लेकिन वह है बहुत खतरनाक जगह है बरमूडा ट्रायंगल। कहाँ है आपका त्रिभुज, जो कि आपका पश्चिमी उत्तरी अटलांटिक महासागर में। क्लियर है, आगे बढ़े। विश्व में पहला परमाणु बिजली घर कहाँ स्थापित किया गया था? बार्क तो मालूम पता मालूम है अपने को कि पहला परमाणु आपका केंद्र, बिजली केंद्र जो है आपका कहाँ है? BARC, Bhabha research atomic centre. लेकिन ठीक है, तो बार्क याद रखना है भाई। यहाँ आते हैं वापस प्रश्न की ओर, इधर उधर नहीं जाते। विश्व में पहला परमाणु आपका बिजली घर खोला गया था, वो था आपका यूएसए में, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। ये दक्षिण एशिया के निम्न देशों में से क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सबसे छोटा है? तो याद रखिएगा साथियों, दक्षिण एशिया मतलब हमारे दक्षिण एशिया मतलब भारत जहाँ स्थित है, मालदीव देश जो है वो सबसे छोटा देश है। ठीक है, आगे बढ़े क्षेत्रफल की दृष्टि से। अगला प्रश्न है हमारा साथियों, निम्नलिखित देशों में से किसकी समुद्र तट रेखा सर्वाधिक लंबी है? तो याद रखिएगा भारत की नहीं है सबसे ज़्यादा, ऑस्ट्रेलिया की हो सकती है, ब्राजील की नहीं है, कनाडा, कनाडा की समुद्र तटीय रेखा सबसे अधिक है। कनाडा, कनाडा इसका आंसर होगा, कनाडा की समुद्र तटीय रेखा सबसे अधिक है, याद रखना है। ठीक है, आपका अगर देखा जाए परिप्रेक्ष्य से तो क्लियर। आगे बढ़े, आइए, इनमें से कौन सा देश है भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा बनाता है? आप लोगों के लिए प्रश्न है, इसका आंसर आप लोगों को देना है। इसी के साथ साथियों आज का सत्र हमारा कंप्लीट होता है। अब जनरल स्टडीज़ के कुछ क्वेश्चंस वन लाइनर फैक्ट से जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसके सत्र आपको मैं करवाऊंगा, मतलब मैं आप लोगों को उसमें दिखूंगा उसके प्रश्न करवाते हुए। ठीक है, तो जो है साथियों इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।